हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पोहे का एक बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता जो इससे पहले आपने नहीं खाया होगा। तो इसे कैसे बनाते हैं और इसमें हमें क्या इंग्रेडिएंट्स लगेंगे, चलिए उसे देख लेते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए दो cup poha और उसे पानी डाल के इस प्रकार से धो लेना है। इस पानी को मैं अलग कर दूँगी और निकालने के बाद अब इस पोहे में मिला देना है वन फोर्थ cup सूजी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस प्रकार से इसे मिक्स करने के बाद अब इसे कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए फूलने के लिए रख देना है। तो मैं इसे ढककर एक साइड रख दे रही हूँ और अब लेना है मटर और मटर को पानी गर्म करके उसमें उबलने के लिए डाल देना है। तो ये मैंने इसे डाल दिया है और कम से कम तीन से चार मिनट के लिए जब ये पानी उबलने लगेगा तो इसे तीन से चार मिनट तक के लिए और पकाना है और उसके बाद गैस बंद करके इस पानी को अलग कर देना है। और अब लेना है एक मिर्ची, कद्दूकस किया हुआ अदरक, धनिया पत्ती और एक प्याज काट के रख लिए मैंने। और ये मटर है जिसे मैंने उबाल लिया है। और अब ये poha और सूजी 15 से 20 मिनट के बाद अच्छे से फूल चुके हैं और अब इसे एक बड़े बर्तन में ले लेंगे। इस बड़े बर्तन में poha को इस प्रकार से डाल लेना है और इसे डालने के बाद अब इसमें जो मटर उबाले थे वो डाल लेने हैं और इसमें मिर्ची, प्याज, धनिया पत्ती और अदरक, बारीक कुटा हुआ या कद्दूकस किया हुआ अदरक इसमें मिला देना है। और इन्हें मिलाने के बाद अब इसमें डालना है ये टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, chat masala और पिसा भुना पिसा हुआ जीरा। और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस प्रकार से इन्हें मिक्स करने के बाद थोड़ा सा इसमें पानी डाल लेंगे ताकि ये अच्छे से इनके बड़े बनाते बने। तो मिक्स करने के बाद हाथ से अच्छे से इन्हें थोड़ा दबा के और इनके बड़े बनाने हैं इस प्रकार से। ये देखिए, और अब एक प्लेट में इस प्रकार से बना के रख लेंगे। और इस और इस प्रकार से सभी बड़ों को बना के रख लेंगे। और अब एक तवा गर्म होने के लिए रख देंगे और उसमें डाल देना है तेल। और इस तेल को इस प्रकार से पूरे में फैला लेंगे। और अब इसमें बड़ों को एक के बाद इसमें रखते जाना है। ये ये देखिए, इस प्रकार से सभी बड़ों को सेकने देंगे और कम आंच पे ही इसे सेकना है। और उसके बाद इन्हें पलट देना है, दोनों साइड अच्छे से ब्राउन होने तक सेक लेना है। ये देखिए, ब्राउन कलर आ चुका है। इन्हें एक बार फिर से पलट के सेक लेंगे। तो ये देखिए, सभी को मैंने
पलट दिया है और इस प्रकार से दोनों साइड ब्राउन होने तक सेक लेना है। मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल किया है।
अच्छे तरह से सिकने के बाद अब इन्हें निकाल के प्लेट में सर्व कर लेंगे। ये देखिए, बढ़िया ब्राउन कलर तक ये सिक चुके हैं। अब इन्हें निकाल लेंगे। और ये देखिए, पोहे से बना हुआ बिल्कुल लाजवाब नाश्ता तैयार है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये video कैसा लगा।